Welcome to next exam. आज है 27 सितंबर 2024 और 27 सितंबर 2024 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 26 सितंबर को विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हर साल 26 सितंबर को मनाया जाता है और ये इस बात पर जोर देता है कि कचरा प्रबंधन, प्रदूषण नियंत्रण, स्वच्छ हवा, पानी और अच्छी स्वच्छता सहित महत्वपूर्ण चिंताओं से निपटकर एक सुरक्षित और स्वस्थ वातावरण कैसे बनाया जाए, ये इसका मेन टारगेट रहता है। तो हर साल 26 सितंबर को ये विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। अच्छा, सितंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट नहीं मनाए गए हैं। जैसे 1 सितंबर को इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का 7वां स्थापना दिवस मनाया गया। 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया। 3 सितंबर को गगनचुंबी इमारत दिवस मनाया गया। 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया गया। 6 सितंबर को राष्ट्रीय पुस्तक वाचन दिवस मनाया गया। 7 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस, अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस और विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस मनाया गया। 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया। 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया गया। 11 सितंबर को राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया। 12 सितंबर को international day for south south cooperation मनाया गया। 13 सितंबर को विश्व सेप्सिस दिवस मनाया गया। 14 सितंबर को विश्व प्राथमिक उपचार दिवस और हिंदी दिवस, ये इस बार दो दिवस मनाए गए हैं। वैसे 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, लेकिन ये जो विश्व प्राथमिक उपचार दिवस है ये सितंबर के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है, इसलिए ये इस बार 14 सितंबर को मनाया गया। 15 सितंबर को नेशनल इंजीनियर्स डे और अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया गया। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया गया। 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया गया। 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया गया। 20 सितंबर को विश्व सफाई दिवस मनाया गया। 21 सितंबर को विश्व अल्जाइमर दिवस और अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया गया। 22 सितंबर को विश्व गैंडा दिवस मनाया गया। 23 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस मनाया गया। 24 सितंबर को विश्व बॉलीवुड दिवस मनाया गया।
25 सितंबर को विश्व फार्मासिस्ट दिवस मनाया गया और 26 सितंबर को विश्व गर्भ निरोधक दिवस और परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये दो दिवस और 26 सितंबर को मनाए गए हैं। तो सितंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए, ये आपको याद रखने हैं। और मैं आपको बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो, आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। अच्छा, ये सितंबर 2024 के थर्ड वीक का वीडियो है, इसमें मैंने पूरे वीक के Current Affairs डिस्कस किए हैं। ये वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो इसे आप देखिए, ये मैंने Fact Study चैनल पर अपलोड किया है। यूट्यूब पे आप Fact Study सर्च करो, आपको चैनल मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्री ने वेब पोर्टल परिधि 24x25 और एआई टैक्सोनॉमी ई बुक का शुभारंभ किया? तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे केंद्रीय वस्त्र मंत्री हैं श्री गिरिराज सिंह। कौन है? श्री गिरिराज सिंह। इन्होंने ही वेब पोर्टल परिधि 24x25 और एआई टैक्सोनॉमी ई बुक का शुभारंभ किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में CSIR का तिरासीवां स्थापना दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 26 सितंबर को CSIR यानी कि council of scientific and industrial research, ये फुल फॉर्म मैंने यहाँ लिख दी है, council of scientific and industrial research, इसका तिरासीवां स्थापना दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में 1942 में इसकी स्थापना हुई थी, 26 सितंबर 1942 को CSIR की स्थापना हुई, इसीलिए इस बार इसका तिरासीवां स्थापना दिवस 26 सितंबर को मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में S&P ग्लोबल रेटिंग ने वित्त वर्ष 2024-25 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो S&P ग्लोबल रेटिंग इसने वित्त वर्ष 2024-25 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर 6.8% रहने का अनुमान लगाया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा L सिक्सटी नाइन और सी टेन राष्ट्र समूह की पहली संयुक्त मंत्री स्तरीय बैठक में भाग लिया? तो ये इन्होंने न्यूयॉर्क में लिया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर, इन्होंने अभी न्यूयॉर्क में एल सिक्सटी नाइन और सी टेन राष्ट्र समूह की पहली संयुक्त मंत्री स्तरीय बैठक में पार्टिसिपेट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2024 में कौन शीर्ष पर रहा? तो पहले तो ये याद रखो कि ये 133 देशों का इंडेक्स है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स।
इसमें स्विट्जरलैंड टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब बात आ जाती है कि इन 133 देशों में अपना देश भारत कौन से नंबर पर रहा है? तो इस बार भारत उनतालीसवें नंबर पर रहा। कितना? थर्टी नाइन्थ नंबर पर रहा। लास्ट ईयर फोर्टी नंबर पर था, यानी कि चालीस पे था, इस बार उनतालीस पे पहुंच गया है। तो इंडिया उनतालीसवें नंबर पर रहा है और स्विट्जरलैंड फर्स्ट पे है। अब स्विट्जरलैंड फर्स्ट पे है तो ये है मैप में स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड की कैपिटल क्या है? बर्न। स्विट्जरलैंड की करेंसी क्या है? स्विस फ्रैंक। और स्विट्जरलैंड के प्रेसिडेंट कौन है? वियोला अमहार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन अगले वायुसेना उप प्रमुख नियुक्त हुए हैं? तो अभी एस पी धारकर अगले वायुसेना उप प्रमुख नियुक्त हुए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं एस पी धारकर और यही अगले वायुसेना उप प्रमुख नियुक्त हुए हैं। अच्छा, अभी यूएस की राष्ट्रीय क्रिकेट लीग का आयुक्त हारून लोरगट को बनाया गया। जितेंद्र जे जाधव ने एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी यानी कि एडीए के डीजी का पदभार संभाला। केवीएस मडियन ने फेडरल बैंक के सीईओ का पदभार संभाला है। इब्राहिम शेख डियोंग को जलवायु कोष का निदेशक नियुक्त किया गया। आलोक रंजन को एनसीआरबी का निदेशक नियुक्त किया गया। कलिकेश सिंह देव को एनआरएआई का अध्यक्ष चुना गया। अमरप्रीत सिंह को अगले वायुसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया और केंद्र सरकार ने जस्टिस तासी रबस्तान को जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ मेधावी छात्रों को समर्थन प्रदान करने के लिए सीएम साथ योजना शुरू की गई? इसमें क्या होगा, जो मेधावी छात्र हैं, जो ये इंटेलिजेंट स्टूडेंट हैं, उनको सहायता दी जाएगी गवर्नमेंट की तरफ से, इसलिए इसका नाम सीएम साथ योजना रखा गया है और त्रिपुरा में ये शुरू हुई है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब त्रिपुरा, तो ये है मैप में त्रिपुरा। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? अगरतला। त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर हैं मानिक शाह और त्रिपुरा के गवर्नर हैं इंद्र सेना रेड्डी। कौन है? इंद्र सेना रेड्डी। अच्छा, अभी त्रिपुरा में नवनिर्मित सिद्धेश्वरी मंदिर का उद्घाटन हुआ। इसका उद्घाटन उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ और त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर मानिक शाह ने मिलकर किया। अच्छा, दिव्य कला मेला 2024 का उद्घाटन अगरतला में हुआ। एक कैबिनेट प्रणाली लागू करने वाला चौथा राज्य त्रिपुरा बना। त्रिपुरा सरकार ने महिलाओं के लिए गुलाबी शौचालय स्थापित करने की घोषणा की। त्रिपुरा में महाराजा बीर विक्रम की 115वीं जयंती मनाई गई। त्रिपुरा में ऐतिहासिक खर्ची पूजा शुरू हुई। सौरभ गांगुली त्रिपुरा के टूरिज्म के एम्बेसडर बने और त्रिपुरा के मुख्यमंत्री ने स्वदेशी मसाला वितरण कार्यक्रम का उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने उलान बाटर में IBSF world six red championship जीता है? तो ये कमल चावला ने जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। बिलियर्ड्स एंड स्नूकर से रिलेटेड है ये IBSF world six red championship और ये कमल चावला ने जीत लिया है। ये जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं यही है कमल चावला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ भारत का पहला कागज रहित चुनाव आयोजित किया गया? तो ये मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। मध्य प्रदेश के भोपाल जिले में बैरसिया विकासखंड में एक गांव है रतुआ रतनपुर, यहाँ पे पंचायत चुनाव कागज रहित कराया गया और ये पूरा का पूरा पेपरलेस था। ऐसा पहली बार हुआ है पूरे देश में। तो मध्य प्रदेश कागज रहित चुनाव आयोजित करने वाला पहला राज्य बन गया है। अब मध्य प्रदेश, तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। अच्छा, भोपाल सुनते हो तो माइंड में आ जाना चाहिए कि भोपाल में है भोजताल। मध्य प्रदेश की चीफ मिनिस्टर हैं डॉक्टर मोहन यादव और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई से पटेल। अच्छा, मध्य प्रदेश में संभागों, जिलों और तहसीलों का नए सिरे से सीमांकन किया जाएगा। उत्तर भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर परियोजना ओमकारेश्वर में शुरू हुई। सैनिटरी पैड के लिए छात्रों के बैंक खातों में राशि भेजने वाला पहला राज्य मध्य प्रदेश बना। उज्जैन में सबसे अधिक 1500 लोगों ने एक साथ 10 मिनट तक डमरू बजाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। चौथा राष्ट्रीय हिंदी विज्ञान सम्मेलन 2024 ये भोपाल में आयोजित हुआ। इंदौर में मात्र 24 घंटे में 11 लाख पौधे लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया। पीएम स्वनिधि योजना के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य मध्य प्रदेश बना है। अच्छा, मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क हैं। ये मध्य प्रदेश के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ शाह आलम स्टेडियम ध्वस्त कर दिया गया? तो ये मलेशिया में था शाह आलम स्टेडियम। खराब रखरखाव की वजह से इसको अयोग्य घोषित कर दिया गया था, यानी कि डेंजर कंडीशन में डिक्लेयर कर दिया गया था और अब इसे ध्वस्त कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इसमें अस्सी हजार लोगों के बैठने की क्षमता थी। कभी ये सबसे बड़ा स्टेडियम माना जाता था, आज इसे ध्वस्त किया गया है। ये है शाह आलम स्टेडियम, मलेशिया में था। खराब रखरखाव की वजह से इसे अयोग्य डिक्लेयर किया गया और अब इसे ध्वस्त किया गया है। अब मलेशिया, तो ये है मैप में मलेशिया। मलेशिया की कैपिटल क्या है? कुआलालंपुर। मलेशिया की करेंसी है मलेशियन रिंगिट और मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर हैं अनवर इब्राहिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ICC life time achievement award 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये दीपक सी मेहता को सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं दीपक सी मेहता, इनको ICC life time achievement award 2023 से सम्मानित किया गया। अच्छा, कल ही मैंने आपको बताया कि प्रत्याशा रे को 2024 के एकलव्य पुरस्कार के लिए चुना गया है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा भारतीय फिल्म उद्योग में उत्कृष्ट अभिनेता के पुरस्कार से चिरंजीवी कोनिडेला को सम्मानित किया गया। लापता लेडीज फिल्म सत्तानवे ऑस्कर पुरस्कारों के लिए नामांकित हुई। रिया सिंघा ने मिस यूनिवर्स इंडिया 2024 का खिताब जीता। प्रशांति राम ने अपनी लघु कथा नाइन यार्ड साड़ीज के लिए सिंगापुर साहित्य पुरस्कार जीता और जेमी ली कर्टिस ने अतिथि अभिनेत्री के लिए क्रिएटिव आर्ट्स एमी पुरस्कार जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जस्टिस सुदेश कुमार कैथ।
किस राज्य के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं? तो जस्टिस सुरेश कुमार कैत ये मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने हैं। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, ये हैं जस्टिस सुरेश कुमार कैत। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि अमरप्रीत सिंह को अगला वायुसेना प्रमुख डिक्लेयर किया गया। जस्टिस तासीर अवस्थान को जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट का नया चीफ जस्टिस डिक्लेयर किया गया। केंद्र सरकार ने एस एस रामचंद्र राव को झारखंड हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया। तैयब इकराम को लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए एफ आई एच का अध्यक्ष चुना गया। सलीमा इम्तियाज ये आईसीसी अंपायर पैनल में शामिल होने वाली पाकिस्तान की पहली महिला बनी है। अडानी ग्रीन एनर्जी ने सौरभ शाह को सीएफओ नियुक्त किया, यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, और अमृत मोहन प्रसाद को सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार फसलों को नुकसान पहुंचाने वाले नीलगाय और जंगली सूअरों को मारेगी? तो ये डिसीजन लिया है बिहार ने। बिहार में नीलगाय और जंगली सूअरों को मारने का डिसीजन लिया गया और वन विभाग इनको मारेगा। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब बिहार, तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? नीतीश कुमार। और बिहार के गवर्नर कौन है? राजेंद्र अर्लेकर। कौन है? राजेंद्र अर्लेकर। अच्छा, बिहार में पितृपक्ष मेला शुरू हुआ। वरिष्ठ आईएएस अमृतलाल मीना को बिहार का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया। बीपीसीएल ने बिहार में ड्रोन आधारित वन रोपण परियोजना शुरू की। खेलो इंडिया अस्मिता योगासन लीग बिहार में शुरू हुई। बिहार सरकार ने मंदिरों, मठों और ट्रस्ट के रजिस्ट्रेशन को अनिवार्य बनाया है। बिहार विधानसभा में एंटी पेपर लीक विधेयक पास हुआ। मानवी मधु कश्यप ये बिहार में सब इंस्पेक्टर के पद पर नियुक्त होने वाली पहली ट्रांसजेंडर बनी है। और दुनिया के सबसे बड़े रामायण मंदिर के निर्माण का दूसरा चरण बिहार के चंपारण में शुरू हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त व्यापार समिति का छठा सत्र नई दिल्ली में आयोजित किया गया? तो ये अपने देश भारत और मिस्र के बीच संयुक्त व्यापार समिति का छठा सत्र नई दिल्ली में आयोजित किया गया। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मिस्र यानी कि इजिप्ट, तो ये है मैप में इजिप्ट। इजिप्ट की कैपिटल क्या है? काहिरा। इजिप्ट की करेंसी क्या है? इजिप्टियन पाउंड। और इजिप्ट की प्रेसिडेंट कौन है? अब्देल फतेह अल सिसी। कौन है? अब्देल फतेह अल सिसी। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हरिनी अमरसूर्या को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया? तो ये श्रीलंका की नई प्रधानमंत्री नियुक्त हुई हरिनी अमरसूर्या, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था। और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। इस तरह से जब आप डिटेल में आंसर लिखने की हैबिट बना लोगे तो बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएंगी। अच्छा, ये पीडीएफ है पिछले सात मंथ का, जनवरी से लेकर जुलाई तक सात मंथ का ये पीडीएफ है। इसमें सत्रह सौ इकसठ क्वेश्चन है और इन क्वेश्चन को मैंने वन लाइनर की फॉर्म में लिखा है और ऐसी लैंग्वेज में लिखने की कोशिश की है कि अगर आप एक बार भी पीडीएफ पढ़ लोगे तो आपको ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। तो ये पीडीएफ आप हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हो। Telegram पे आपको NEXT EXAM सर्च करना है और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। अच्छा, एक ये इंपॉर्टेंट वीडियो है अभी के लिए। अभी एशिया पावर इंडेक्स जारी किया गया और दुनिया का पहली बार तीसरा सबसे शक्तिशाली देश अपना देश भारत बना है। तो ये अभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को आप जरूर देखिए। ये वीडियो भी Fact Study चैनल पे अपलोड किया गया है। आप यूट्यूब पे Fact Study सर्च करिए, ये वीडियो आपको मिलेगा। इसे आप पूरा देखिए क्योंकि ये इंडेक्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑस्ट्रेलिया का एक थिंक टैंक है लोबी इंस्टीट्यूट, उसने ये इंडेक्स जारी किया है और बहुत ही एक्यूरेट इंडेक्स है। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ एक बार इस वीडियो को देखिए और देखने के बाद कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। अब आपके लिए रिवीजन के क्वेश्चन। अभी रिया सिंघा ने मिस यूनिवर्स इंडिया 2024 का खिताब जीता। Mohana Singh light combat aircraft Tejas बेड़े में पहली महिला लड़ाकू पायलट बनी है। भारत दुनिया में सबसे बड़ा प्लास्टिक प्रदूषक बनकर उभरा है। अफगानिस्तान ने पोलियो टीकाकरण अभियान स्थगित कर दिया। मैंने आपको बताया पाकिस्तान और अफगानिस्तान यही दो देश बचे हैं जहां पे अभी भी पोलियो के मामले पाए जा रहे हैं, जिसमें से अफगानिस्तान ने ये टीकाकरण अभियान स्थगित कर दिया। सात सितंबर को ब्राजील का स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। अंकोर वाट सर्वाधिक फोटोजेनिक यूनेस्को विश्व धरोहर घोषित हुआ। खुले जल में तैराकी अभियान का उद्घाटन अंडमान निकोबार द्वीप समूह में किया गया। महाराष्ट्र के नासिक में 80 प्रतिशत आरक्षण के साथ जनजातीय विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बी श्रीनिवास को राजभाषा कीर्ति पुरस्कार प्रदान किया। इब्राहिम शेख डियोंग को जलवायु कोष का निदेशक नियुक्त किया गया। पैंतालीसवां फिडे शतरंज ओलंपियाड ये हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में शुरू हुआ। अरीना सबालेंका ने पहली बार अमेरिकी ओपन महिला एकल खिताब जीता और जैनिक सिनर ने अमेरिकी ओपन पुरुष एकल खिताब जीता है। दलितों पर हुए अत्याचार के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर रहा है। लैंडो नॉरिस ने सिंगापुर ग्रैंड प्रिक्स 2024 जीता। पंजाब ने चौदहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती। आलोक रंजन को एनसीआरबी का निदेशक नियुक्त किया गया। आईआईटी गुवाहाटी ने विमान शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एयरबस के साथ साझेदारी की और आईआईटी दिल्ली का नया कैंपस अबू धाबी में खुला है। जफर हसन को जॉर्डन का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। और जॉर्डन सुन के कुछ याद आया, ये दुनिया का पहला देश बन गया है जिसे कुष्ठ रोग मुक्त घोषित किया गया है। अच्छा, भारत में विमानन मंत्रालय ने नई एयरलाइन शंख एयर को मंजूरी दी।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, भारत के पूर्वोत्तर में किस राज्य ने उग्रवाद मुक्त होने की घोषणा की है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डेली पोस्ट करते हैं, तो आप फेसबुक पर NEXT EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम, फेसबुक और एक्स पर Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन विदाउट एनी हेजिटेशन डिस्कस कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.